नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में, Realme GT2 Pro 5G vs. Samsung Galaxy M52 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, GT2 Pro में 6.43 इंच जबकी Galaxy M52 5G में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है विद्थ की बात करें तो, GT2 Pro में 2.94 इंच जबकी Galaxy M52 5G में 3.01 इंच की विद्थ मिलती है बात करें थिकनेस की तो, GT2 Pro में 0.32 इंच जबकि Galaxy M52 5G में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, GT2 Pro में 189 ग्राम्स जबकि Galaxy M52 5G में 173 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, GT2 Pro में AMOLED जबकि Galaxy M52 5G में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही, 6.7 इंच मिलती है डिस्प्ले रेशियों, GT2 Pro में 1440 x 3216 और Galaxy M52 5G में 1080 x 2400 मिलता है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, GT2 Pro में 88.9 प्रतिशत जबकि Galaxy M52 5G में 86.39 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो, GT2 Pro में 526 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy M52 5G में 393 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो GT2 Pro में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Microscope Camera देखने को मिलता है और Galaxy M52 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो GT2 Pro में 9 different type के features मिल जाते है और Galaxy M52 5G की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो GT2 Pro में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और Galaxy M52 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो, GT2 Pro में Adreno 730 जबकी Galaxy M52 5G में Adreno 642L मिलता है जिप सेट की बात करें तो, GT2 Pro में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 और Galaxy M52 5G में Qualcomm Snapdragon 778G मिलता है बात करें RAM की तो, GT2 Pro में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 12 GB की RAM मिलती है जबकी Galaxy M52 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो GT2 Pro में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB की storage मिलती है जबकी Galaxy M52 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 128 GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो, GT2 Pro में नहीं है जबकी Galaxy M52 5G में up to 1 TB है operating system की बात करें तो, GT2 Pro में Android V12 जबकी Galaxy M52 5G में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो, दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कलर्स की बात करें तो, GT2 Pro में 3 कलर्स जबकी Galaxy M52 5G में 2 कलर्स आप्शन मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, GT2 Pro में 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 49,999 रूपीज 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 57,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Galaxy M52 5G की तो, उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 25,999 रूपीज 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 26,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme GT2 Pro 5G में 8 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें सामसंग Galaxy M52 5G की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में GT2 Pro आगे है मेन कामरा में Galaxy M52 5G आगे है फ्रंट सेलफी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में GT2 Pro आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें आपल आइफोन 12 है, दूसरा सामसंग गालेक्सी S21 5G है, तीसरा शाउमी MI10T 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme GT 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना